किसी को डाट के फटकार के चुप करने से समस्या का हल नहीं होता है डाटने से किसी की सुभाओं को नहीं बदला जा सकता है हिरदय परिवर्तन से सुभाओं को बदला जा सकता है हमारी डाट फटकार से थोड़ी देर को तो आदमी चुप हो जाएगा सांत हो जाएगा लेकिन इस से जिन्दगी के कोई समाधान नहीं होंगे हिदय को बदल लिए एक पिता था उसकी एक लड़की थी बहुत प्यार करता था लड़की से अपनी प्राणों से जादा प्यार अपनी बच्ची से करता था हर पिता करता है कौन है जो अपने बच्चों को प्यार नहीं करता है इतना प्यार माबाप के लिए बच्ची सुन्दर हो या गूरी हो या काली इसका कोई फरक नहीं पड़ता बच्ची तो बच्ची हुआ करते है बहुत प्यार करता था लड़की से हर एक्षा उसकी पूरी कर देता था बेटी के जुवान पर कोई बात आ नहीं पाती कि पिता उसकी हर मुराद पूरी अरे भगवान से मांगने में तो थोड़ा समय लग जाता था मिलने में लेकिन बेटी ने यदि कुछ कह दिया तो पिता सबसे पहले अपने बेटी की एक्षा पूर्दी करता था उसने कहा मैं ऐसा पहनूंगी ऐसा खाऊंगी ऐसा रहूंगी बेटे पिता ने कहा ठीक है बेटा बहुत प्यार था उसे अपनी बच्ची से मानिवर मेरा आप से निवेदन है अपने बच्चों से प्यार करो बहुत प्यार करो बहुत लाड करो, बहुत दुलार करो लेकिन पुलक सागर की एक बात याद रखना कि इतना प्यार मत करना कि उसका भविश खत्रे में पढ़ जाए ध्यार रखे इतना भी लाड प्यार मत करो क्योंकि तुम्हारी बेटी को पढ़ो दूसरों के घरों में जाना है एक बात याद रखना कितना भी लाड प्यार कर लेना लेकिन बेटियों की सुभाव पे ध्यान जरूर देना हकीकत में बताऊं तो नभे प्रिसत ससुराल खराब नहीं होती नभे प्रिसत हमारी बेटी का सुभाव खराब हुआ करता है त्यान रखे आपको विचार करना है इतना लाड मत करो कि वो जित्दी हो जाए वो बड़े छोटों का भेदी भूल जाए वो मान मर्यादा ही भूल जाए वो भूल जाए कि मैं भारती नारी हूँ ध्याना रखना सुभी दाएं दो इतना मत देना कि कल तुमारे लिए उसका प्यार दुखदाई बन जाए ध्यान रखे उस पिताने सेठ ने बहुत प्यार किया बच्ची को इतना प्यार इतना प्यार कि वो लाड़ लाड़ में लड़ंका हो गई एक बार ध्यान रखना लड़ंका बहु से घर नहीं चलता लड़ंका नहीं प्रियंका चाहिए विचार करिए लड़ंका नहीं चाहिए लड़ने वाली नहीं चाहिए जो खुशियां बाट सके ऐसी बेटी अपनी बना करके तैयार करो उसने सेथ ने बहुत प्यार किया जिद्धी हो गए आठाठ बजे सोकर उठती कोई कुछ कहता तो हजार जवाब देती जलाहट रखती जुझला के बात करती एक बात याद रखना बेटियो यह तुम्हारा जुझलाना यह तुम्हारा गुसा होना यह तुम्हारा खीजना माबाप तो बरदास्त कर ले लेकिन ससराल बरदास्त करने वाली नहीं है ध्यान रखना माबाप तो जवाब सुन लेंगे लेकिन जब बिवाह करके ससराल जाओगी तो तुम्हारी कमियों को पीहर में तो बरदास्त किया जा सकता है लेकिन तुम्हारे गलस सुभाव को ससराल में बरदास्त नहीं किया जा सकता है ध्यान रखिए बहुत समल के जीना है अपनी जिन्दगी को एंकारी हो गई लड़की घमंडी हो गई लड़की मा समझाती की देखो तुम्हें करते क्या हो कितनी अकड में जीने लगी है कितना इगो हो गया इसको पटपट जवाब देती है पिताने का बच्ची है तीक हो जाएगी ना बबा बच्ची समझ के मत छोड़िये आपका ये प्यार आपकी धील उस बच्ची का जीवन बर्म मैं बिचार करता हूँ आपसे बात करता हूँ एकने वेदन करता हूँ बड़ी बिनमर्ता के साथ कि आज बच्ची की हर दिमांड पूरी करके आप थोड़ी देर को तो खुश हो जाओगे लेकिन ये आदत तेरी बच्ची को लग गई तो जिन्दगी भर तुम्हें आशु वहाना पड़ेंगे ध्याना रखिए लड़की को पालना किसी संत की साधना से कम तपस्या नहीं हुआ करती है मान्यवर्ट बड़ी हो गई पिता ने कहा कि अब ये बड़ी हो गई है तो जब बड़ी हो जाए तो माबाब को एक ही चिंता रहती है कि मेरी बच्ची का घर वस जाए मेरी बेटी के हाथ पीले हो जाए तो हम इस जिम्मेदारी से मुक्त हो जाए साधी कर दी पिता ने एक अच्छे घर में साधी हो गई विवाय हो गया चली गई ससुराल आठ दिन भी नहीं हुए फोन आ गया पिता के पास पिता जी हाँ बेटा बोल कैसी है अरे कैसी हूँ मर रही हूँ मैं यहाँ पे मर रही है ऐसा कि आठ दिन में तेरा यह हाल हो गया बोले मैं इस घर में एक मिनट नहीं रह सकती हूँ इसी बक्त मुझे आए लेकर के चलिए मैं इस नरत में नहीं जी सकती हूँ पिता ने कहा यार आठ दिन में ऐसा क्या हो गया अरे बोले सब वेकार है यदि मुझे जिन्दा देखना चायते हो इसी बगता जाओ जैसे हो वैसे आके मुझे ले जाए बाप ने कहा यार मैंने तो इतना अच्छा घर देखा था इतना दहेश दिया था सब कुछ दिया था उसके बाद इतनी अच्छी साधी की पूरे नगर में ऐसी साधी कोई नहीं कर सकता है आथ दिन में ये क्या हो बेटी ने कहा मैं फोन रख रही हो जल्दी आओ बापिस मुझे ले चलो यहां से नहीं तो बेटी का मुझ नहीं देख पाओगे लाचार पिता ध्यान रखना लड़की का बाप बनना कोई बच्चों का खेल नहीं हुआ करता मेरे भाई लाचार था वो पिता क्या करता एक तरफ तो बच्ची का प्रेम है आठ दिन हुए चला गया सस्राल में लड़की की जैसे ही गया किसी ने जैजिनेंद्र भी नहीं किया किसी ने राम राम भी नहीं की किसी ने इतना भी नहीं किया कि सम्धी जी आईए पढ़ारिये लड़की के ससुर अपनी जगे चले गए दामान बाजू से निकल गया देवर ने कुछ नहीं बोला उसने देखा यार आठ दिन की सादी में यह समसानी माहूल है यहां का किसी ने कुछ नहीं बोला घर में गया बेटी के पास कमरे में एक बात याद रखना एक बेटी के गलत बेवहार से तुमारी ही ससुराल में तुमारे माबाब का अपमान हुआ करता है प्यादर रखे और यदि बेवहार अच्छा रखती तो चार लोग उनके स्वागत में खड़े रहते कहते कि धन्य हो आपने ऐसी पुत्री को जन्म दिया है ध्यान रखिये कोई नहीं बोला उससे गया बेटी की कमरे में बेटी बात क्या इसी वक्त चलो पानी मत पीना इस घर का अरे पिताने का ऐसा क्या इसी वक्त पीर ले चलो मेरा दम घुट रहा है मैं यहां एक पल नहीं रह सकती हूँ उसने का बेटा रुको मैं तेरी सासू से पूछ लेता हूँ क्या पूछना उस डायन से अरे उससे मत पूछो बुडिया से उसकी कारण तो मैं दुखी हूँ इस घर में आठ दिन हुआ नहीं मेरा जीना हराम कर रखा है बोले बेटा रुको एक बार मैं पूछता हूँ गया लड़की की सास के पास बोले बहन जी मैं आया हूँ सासने का दिख रहा है कोई मुझे चस्मा नहीं लगा है मैं आया हूँ कौन सा बड़ा कमाल कर दिया तुम आये हो तो पिता ने कहा यार ये किसा बेखार है बोले बेन जी मैं अपनी बच्ची को ले जाना चाहता हूँ कल के ले जाने वाले आज ले जाओ एसी लड़की बे दिये तुमने जीना हराम कर रखा है इसने आठ बजे सोके उठती है कोई काम नहीं करती है सीदा बना बनाया खाना चाहिए और किसी ने कुछ कह दिया तो एक की चार सुनाया करती है ऐसी लड़की दिये ले जाओ अपना पैसा बापिस ले जाओ अपना दहेज बापिस नहीं चाहिए हमें ऐसी लड़की पिता कसिर जुग गया बेटी की गलती से ध्यान लखना शर्मिंदा हुआ बेटी को लिया चला बोले बहन जी दस पंदरा दिन में भेज दूगा बोले कभी नहीं जिन्दगी मत भेजना उसको यहां दरवाजे उसके लिए हमेशा के लिए बंद है पिता समझ गया कि जरूर कुछ गड़बड है बेटी को बिठाया कार में ले गया घर रास्ते में पिता ने पूछा कि बेटी एक बात बता ये माहौल कैसे निर्मित हो गया बोले पिता जी कहां पटक दिया तुमने मुझे ले जा करके इससे अच्छा तो कुमारी रह लेती तो अच्छा था बोले बेटा एक बात बताओ देखो चिंता मत करो मैं हूना सब सही हो जाएगा एक बात बताओ तुमारी ससराल कैसे है बोले देखी नहीं है क्या एक दम न रख ससराल न रख बोले बेटा एक बात बताओ तुमारी सास कैसे है बोले डायन सास डायन चुडेल अच्छा ससुर कैसे है ससुर राक्छस पुरे सास डायन बोले दूर्ट नम्बर बन का मूर्ख अरे देवर कैसा है बोले आबारा बदमास यहाँ वहां घुमते रहता है अच्छा तो बेटी एक बात बता ननंद कैसी है बोले नम्बर बन की चुगली करने वाली चुगल खौर उसके जैसी लड़की मैंने जिन्दगी मैं नहीं देखी तो भीले वेटा एक बात बता तेरा पती कैसा है बोली साक्षात यमराज पती यमराज ससुराक्षास सास डायन देवर आवारा जेठ मूर्ग ननन चुगल खोर बोले एक बात और बता दे वेटा तेरे पड़ोसी कैसे है बोले एलेलबी बोले एलेलबी बोले लुच्चे लफंगे बदमास एलेलबी तो यही होता है बोले लुच्चे लफंगे बदमास अरे पिता ने कहा यार येक आदमी गलत हो शकता है दो गलत हो सकते है, पूरी ससराल का हर मेंबर गलत है, गल ससराल तो छोड़ो, पड़ोसी भी गलत है, समझदार पिता था, ध्यान रखना, लड़की के मावाप को बहुत समझदार होना पड़ता है, उस पिता ने कहा कि अब गड़वर ससराल नहीं, गड़वर मिरी लड़की ह एक भी तो अच्छा नहीं है पूरे घर में जो देखो सब इसके खिलाप है जो देखो सब की ये बुराई कर रही है बोले बेटा चिन्द बोले पिता जी अब मैं कभी नहीं जाओंगी बोले मत जाना तिरे बाप का घर है आराम से रहना बेटी अपने हां किसी चीज की कमी नहीं ले गया पिहर में अच्छली तो गई भावी ने देखा अच्छा आ गई देवी जी इसका मतलब है कि अब बिचार बना कि अभी यहीं रहेंगी तो भावी ने का लाचा भी इदर कहा कि भावी अभी ध्यान रखना दो चार आट दिन को जाओ तो भावी भी इज़्जत करती है और जब रोज रोज रहने लगो तो भावी भी कहती बहुत हो गई दीदी दीदी जी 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 अब साइड हो जा चलुट खाना बना चाइला नास्ताला बहुत ऐसो आराम हो गए तेरे उसने कहा यारे भावी तुम तो मुझे इतना प्यार करती थी अरे बोले करती थी प्यार तरीके से रहे तो प्यार करे अर तू ससराल चोड़के आगई यहीं रहेगी क्या हमारी च्छाती पे डाल दलेगी अरे उसने कहा यारी भावी का तो नेचर बदल गया जादा लड़की पीहर में रहेगी इज़त खराब हो जाएगी मेरे भाई ध्यान रखना लड़की की सान पीहर से डोली उठना है और सस्राल से अर्थी उठना ये लड़की की सान हुआ करती है ये लड़की का जीवन हुआ करता है भावी का बेवहार मंदिर गई एक दिन दो दिन पांच दिन दो महिने हो गई अब तो मंदिर वालों को परिशानी हो गई पूछने लगे क्यों लेने नहीं आ रहे क्या अब तेल जले तेली का दिल जले मसालची का बाप कहां रह रह रही है पड़ोसी का पेट दुख़ा है जो भी सहेली मिलती क्यों कहां घूंग रही जीजा जी नहीं आई क्या अरे उसने कहा सत्या रहा सो वो जीजा का ना मुझे सस्राल में रहने दे रहा है ना पियर में रहने दे रहा है जहां जाए, साधी में जाए, पार्टी में जाए, कहीं भी जाए, हर कोई पूछे क्यों, लेने नहीं आ रहे, छोड़ दिया क्या, अरे उसने कहा, यहां जीना तो और भी, महमान पूछे, रिस्तेदार पूछे, जो देखो वो टोके, ससरान नहीं जाती है, तीन महीने हो पूछे, देहान रूए, घनान, इनको बड़ी पड़ेसाने हो जाती है, क्यों नहीं जा रहे, अब मंदिरों में एक ही चर्चा, फलाने सेट की लड़की ससराल नहीं जा रहे है, लगता है की तलाग की तैयारी है, अरे हमें तो मालूम था यह ऐसा ही है, यह कहीं भी रहने वाली आरे उसने कहा ये तो मेरा जीना हराम हो गया तीन महिने में पूरे महले ने उपद्रो मचा दिया बोले सेठ जी बलड़की जाती नहीं है क्या अब सेठ क्या बोले सेठ एक दिन उदास वैठी थी जरोके पर सेठ ने कहा बिटी बड़ी दुखी दिख रही बोले करूं क्या पिता जी मैं ससराल बिलकुल नरख है और यहां साधी के बाद क्या आ गई कि मेरी ये ज़ती मिट्टी में मिल गई जो देखो मुझे शक्की निगाह से देखता है जिससे बात करो जैसे ही बात करो है समाज टौकती है कि बुरी बात नहीं है एंसे ही टौका करो किसी का उजड़ा हुआ घर फिर से बस जाएगा ध्यान रखे माजने बाद बहुत दुखी हो गई वो पिता ने पूछा बेटी एक काम करेगी बोले क्या? बोली अपने नगर में एक महराज पढ़ा रहे है बड़े पहुचे हुए संत है मैंने तेरी चर्चा उनसे की है क्या बोले महराज? बोली पहले सुन ले सांती से उन्होंने मुझे एक मंत्र दिया है यदि इस मंत्र की मैं साधना करूं मंत्र का जाप करूं तो छे महिने में सस्राल तेरी मुठी में आ जाएगी मुठी में आ जाएगी बोले अब लड़की चायती क्या है? इनको सबसे बड़ा दुख क्यों है कि किसके अंडर में मैं रहूं? ये तो ये चायती कि जाती सांत मेरा राज हो जाए मैं महराणी बन जाओ सब लोग मेरे इसारे पर काम करे इनको राजपाट चाहिए और पुछ नहीं चाहिए ध्यान रखना बहु को चाहिए घर की चावी घर की माल्कियत वो किसी की अनुसासन में रहना नहीं चाहती है लोगों को अनुसासन में रखना चाहती है, पिता ने कहा बिटा छे महीने में तेरी सस्राल का पूरा बाता वरेंड बदल जाए तो तू सस्राल जाना चाहेगी उसने का पिता जी क्यों नहीं जाना चाहूंगी, अब अकल आगी उसको ठिकाने, ज्यादा बहु गड़बड करे ना, तो एक आज साल छोड़ दिया करो, अपने आप आएगी लोटके वापिस दिया अब अकल आगी उसको कि क्या करूँ बोले हाँ पिता जी, जा सकती हूँ मैं, बोले सब तेरी मुठी में होगा, बोले सब होगा, बोले हाँ तो बोले मैं जा सकती हूँ पिता जी बोले वो तेरे आगे पीछे घूमेगा, साज अरे तेरे पेर चुएगी वो, साज पेर चुएगी बोले हाँ, अरे ऐसी ससराल तो चाहिए थी मुझे बोले मैं, महराज ने क्या का, महराज ने ये का कि मंतर बोले पिता जी देखो, ये मंतर मंतर मुझे से नहीं होगा, ये कठिन काम है बोले एक काम कर, महराज ने ये का है कि मंतर तो मैं जप लूँगा साधना तू कर ले ना बोले मंतर तुम जप वो साधना मैं करूँ, बोले हाँ तो बोले पिता जी मुझे क्या साधना करना है बोले साधना तुझे इतनी करना है कि छे महिने किसी को जवाब मत देना किसी को भी कोई कुछ भी बोल दे छे महिने जवाब मत देना और छे महिने किसी से अकड़ना मत जुक करके जीना इमानदारी से काम करना बोल तयार है बोले पिता जी तयार हो बस छे महीने ना बोले हाँ उससे ज़्यादा तो नहीं बोले नहीं उसके बाद सस्लाल मेरी मुट्टी मेरे बोले तुरंट मुट्टी में बोले नहीं हुई तो नहीं हुई तो बेटा अपना घर है भापी से जाना गया तैयार हो गई पिता ले गया सस्राल में जैसे ही पोँचा सब ने देखा फिर आ गई ये आपत की जान कोई नहीं बोला इन से ना ननन ने बोला कि भावी आ गई ना देवर ने बोला भावी आ गई नजेट ने बोला बहु आ गई पती ने का फिर आ गई कल्बु ही इस घर को बरवाद करने गुसा तो इतना आया हो से लेकिन पिता ने का साध न ध्यान रख कुछ भी मत बोल छे महीने गई पिता ने छोड़ा सास से बोला कि बहन जी रखी इसको बदल गई तो हर किसी को दिया जाता? इसको देने का प्रयास करिये सासमे का ठीक है गई सुभे उठी आथ वजे उठती थी छे महीने मुझे छे बजे उठतना है उठी गई सासू के बैर पड़े अरे सासमे का ये क्या है? ये बैर पड़ रही मेरे बोले अम्मा जी आशिरवाद दो कि आज का दिन सुकसान्ती से बीते सुब बीते तुम आशिरवाद दे दो तो सुकसान्ती सास खुस हो गई तो फिर तो सान्ती सान्ती है बोले अम्मा जी आशिरवाद दो मैं सब को खुशियां बांट सकूँ अम्मा ने कहा यार यह बोल क्या रही है ठेक ठेक बेटा आशिरवार जा रही थी एक पेर की चोट लगी कांच का गिलास पूड़ गया ससर ने कहा अंधी है क्या दिखता रही है तुझे आते ही साथ उपद्रों शुरू हो गए तेरे जब तक नहीं थी बड़ी सांती थी गिलास पूड़ के रख दिया अब गुसा इतना आया उसने का बुढ़े यदि मेरा बाप मन्त नहीं जपरा होता तो गिलास तेरे सिर्फ पे पूटता लेकिन अब मैं कुछ बोल नहीं सकती हूँ मजबूर हूँ क्या बोलू पिता का चेहरा याद आया बेटा कुछ जवाब नहीं देना चुप रह गई बोली पिता जी गलती हो गई कल से थ्यान रखोंगी बाप ने कहा यार ये गलती हो गई इसके मूँ से तो गलती सब्द हमने सुनई नहीं है एक कहते थे तो सौ जवाब देती थी हजार जवाब आज के रही गलती हो गई उसने का बुढ़े रुक जाओ छे महीने बाद तुझे नहीं इस घर से निकाला मैंने तो मेरा नाम भी कौन बोला जहासी की राने नहीं नहीं ध्यान रखना विचार करें एक बाद ध्यान रख बस छे महीने इसका जवाब तुझे छे महीने बाद दूगी में ध्यान रखना गई सुवए से नास्ता बना रही चाय बना रही सास के कान में आवाज गई उसने अपनी बेटी से का बेटी देख रसोई में इतने सुवए सुवए कोन गया है कोई बिल्ली इल्ली तो नहीं है ननन ने कहा बिल्ली नहीं है यह अपनी वाली बिल्ली है तो वोले कर क्या रही है वोले नास्ता बना रही है आरे बाब बरे देवर के लिए थाली परोसे जेट के लिए सब जबस्ता करे छे महिने का ड्रामा है बस ध्यान रखना सबको मेरी मुठ्थी पे चलना पड़ेगा जीना पड़ेगा देखा एक दिन बीते दो दिन महिने भर हो गए इतना बिवार चेंज सास ने कहा बिटा तु वोई वाली है या तेरे पिताजी ने बदल के भेज दिये तुम जुड़मा तो नहीं थी वो ने नहीं अम्मा जी कैसी बात कर रही हो ये घर मेरा है ये स्वर्ग से सुन्दर मेरा घर है मैं इस घर को पसाऊंगी सास ने कहा बेटा तु इतनी चेंज हो जाए कि मा बुढिया रुख जा पांच महीने तो बचे फिर बताऊंगी मैं तुझे इतनी साफ्ट पेर दबाती जैजनेंदर करती पिताजी को पिताजी पिताजी कहकर के बात करती लोगों के दिलों पे राज करने लगी एक महीने में उसने देखा यार बाबा जी का मंत्र तो बड़ा प्रभावी है उन्होंने तो कहा तो छे महीने लगेंगे यहां तो पूरी सरकार मेरी मुट्टी में आ गई है अब तो अपना राज हो गया है एक दिन सास ने बुलाया बेटा इधरा इधरा देख तु इतनी अच्छी लक्ष्मी आई है मेरे घर में बोले लक्ष्मी मालूम नहीं लक्ष्मी कबरण चंडी दुरुगा बन जाएगी बोले बेटा एक काम कर ए जो चावी है ना आज से तो समाद अरे उसने का हो गई आज मेरी जिन्दगी अमा जी लाओ अरे ले बेटा ले पती से कहा बेटे से कहा दुकान से लोटो जो भी पैसा आए घर की लक्ष्मी के हाथ में देना अब मैं बूरी हो गई हो अब सब हिसाब किताब यही रखेगी अब घर यही चलाएगी धोबी का पैसा भी यही देगी दूद वाले का पैसा यह देगी सबजी वाले को पैसा यह देगी जो भी कमाई करके लाओ मेरी बहुरानी के हाथ में रख देना अरे उसने कहा वाए बाबा जी आज तो बल्ले बल्ले हो गई सब कुछ मेरे हाथ में हर चीज का नौकर चाकर का तनखाय तुम देना पैमेंग तुम करना कौन सी सबजी बनना है बहु बताएगी उसने कहा यार बड़ा मजा अब ससुर जी क्या करें दुकान से लोटें तो लोटते समय क्या करें वो बहु के लिए कुछ ना कुछ लेकर ससुर से मेरा निवेदन है सास से मेरा निवेदन है जब भी बारा मती से कहीं बाहर जाओ घूमने जाओ कहीं भी जाओ कुछ लेकर आओ या ना आओ अपनी बहु के लिए एक साड़ी लेकर जरूर आया करो अपनी बहु के लिए कुछ ना कुछ सामा इतालिया बहुओं ने बजाई किया सासुओं ने बड़ी होशिया ने बहुओं ने बजाई मज़ा आ गया आज हो गई सासुओं की धुलाई लेकिन इस सासुओं इतनी बेइमान हैं बाहर जाएंगी लड़की के लिए लेकर आएंगी बहु के लिए नहीं लाएंगी ध्यान रखना ये चोटी-चोटी बाते हैं ध्यान रखना यदि हर वार ससुर जी घर लोटे रोज घर लोटो कुछ ना कुछ बहु को लेकर आओ तुम बाहर जाओ सासवो तो कुछ ना कुछ लेकर जरूर आओ अरे एक नया मंगल सूटर ही लेकर आजाया करो और कुछ ना मिले तो कौन बूल आच्छी सुन्दर सी चपल ले आया करो ने चपल मत लाना बहु का मूड बिगड़ जाए तो एक मोबाइल ले आया करो कि मेरी बहु को मोबाइल ध्यान रहा इन बातों से कुछ होता नहीं है लेकिन बहु के मन में ये भावना आती है कि बाहर घूमने के बाद भी मम्मी ने मेरा ख्याल रखा है आपके प्रेम के संबंद बन जाएंगे आपकी आत्मीता के संबंद बने जाएंगे आप चायते हो ससुर जी बोलो कि घर में हमारा कोई इंतजार करे बैसे तो बुड़ों का कोई इंतजार नहीं करता है चाहेते हो कि कोई इंतजार करे इंतजार फोकट में नहीं होता मेरे भाई यदि रोज मीथा लेके आओगे तो बहु कहेगी पापा जी नहीं आए आज लेट हो गए अभी तक नहीं आए वो इंतजार तुम्हारा नहीं कर रही है गुलाब जामुन का कर रही है किसी भी वहाने घर में इज़त तो बनाओ मेरे भाई ध्यान रखिये तीर्थों पे जाओ तो बहु को लेकर कुछ ना कुछ आईए आप बताईए आप सोचिये विचार करिये आपके संबन नचे ससुर जी लोटे बहु के लिए कुछ ना कुछ लेकर आएं धीरे धीरे एक महिने में परिवार तो बदल गया दूसरे महिने में बहु के विचार भी बदल गए सबसके साथ ऐसे रहने लगी ऐसे रहने लगी एक दिन रक्षा बनन का तिवहार आया भाई लेने आया भाई ने का बेट डीदी राकी का ते वहारे घर चलना है तो मालू है बहु क्या बोली मेरी मम्मी से पूछ लो जब पहली वार नजारा क्या था भाड में जाए वो डायन आज क्या कह रही है मेरे पिताजी से पूछ लो मेरी मम्मी से पूछ लो भाई ने का जी तू ड्रामा कर रही है हकीकत का मामला है बुले चुब बैठ पूछ किया जा गया अम्मा जी दीदी को ले जाओ अरे बेटा कहा ले जा रहा है बुले रक्षा बंदन है बुले बेटा तेवहार है तो मैं मना नहीं कर सकती लेकिन जब से तिरी बेहन इस घर में आई है स्वरगजें सावाता वरण हो गया है बो ना रहेगी तो हमारा मन ना लगेगा बो ना रहेगी तो एक दिन काटना मुश्किल है देवर बोला भावी जल्दी लोट कर आना ननंद की आँखों में आसु आ गए ससरों ने कहा बेटी तू मेरी बुढ़ापी की लाठी है जल्दी घर बापिस लोट के आना देखो भाईया राखी बंदे और दूसरे दिन भेज देना मेरी बेटी को इसके बिना हमारे घर की सोभा बेभाई ने देखा ये बात गई घर पिहर जैसे ही पहुँची पिता ने पूछा बेटी ससराल कैसी है बोले एकदम स्वर्ग पिता जी अरे बोले वो नरक थी नरक अरक नहीं बिलकुल स्वर्ग है और बोले पिता बेटा ये बता तेरा वो राक्षस ससुर यार पिता जी मेरे ससर को राक्षस मत बोलो, देखो, इतने अच्छे हैं, कभी तुमारी याद तक नहीं आती है, जब तक उनके साथ रहती हो, मेरा जीवन बदल गया पिता जी, अरे बोले वो डायन सास, अरे इतना प्यार तो मम्मी नहीं करती, जितना प्यार मुझे मेरी सास किया कर, अरे भावी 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 करते रहता है, अरे बोले वो चुगली करने वाली ननन्द, चुगली नहीं, इतनी सम्मान और इजट, आज मुझे पता चला ससराल में जाके, कि घर में एक छोटी बेहन का होना भी बहुत जरूरी हुआ करता है, बिलकुल बेहन सहेलियों जैस अमराज पती, बोले देखो पिता जी, अब बरदास नहीं होगा, यमराज यमराज कहोगे, भला है, बुरा है, जैसा भी है, मेरा पती, मेरा देवता है, अरे बोले वो एलेल भी पड़ोसी, उनके जैसे पड़ोसी पिता जी, दुनिया में ढूनने जाओ तो मिलने वाले, बाप ने बेटी को चाती से लगा लिया, और कहा स्यावास बेटी, आज तुने अपने बाप का माथा उचा कर दिया है, आज तुने अपने पिता को गरव दिला दिया है, आज मैं समझ रहा हूँ, कि आज मेरी जिन्दगी का सबसे अच्छा दिन है, कि मेरी बेटी का घर स् बेटियों से निवेदन है यदि आप खुश रहोगी न तो पीहर में माबाप भी खुश रहेंगे ध्यान रखे उनके जीवन में भी वो आनंद वरसेगा क्या चाहते हैं एक माबाप कि हमारी बेटी को सुखी रहे इसका ध्यान रखे ससराल में यदि आपने वियोहार बिगा तो माबाप की आँखों में आशू आएंगे सास ससर रोई या ना रोएं माबाप सुख सुख कर आशू आएंगे ध्यान रखे एक जीवन बदल दिया उस लड़की ने लड़की ने पूशा कि पिता जी एक बात बताओ वो मंत्र कौन सा जप रहे थे तुम जिसकी मैं साध बना कर रहे थी बोले बेटा हकीकत में बताओं तो मैंने कोई मंत्र नहीं चपा तो फिर इतासर केसे हो गया बोले मेरे जाप से असर नहीं हुआ बेटे तरी साधना से तिरा जीवन बदल गया परवर्तित हो गया है तुने जवाब नहीं दिया सबका समान किया इस कारण त अच्छा पिता जी बेटा बेवحार बदलने से वही घर सवर्ग हो जाता है जो कभी नर्क में परिवर्तित हुआ करता है ध्यान रखे बेवहार बदलना अकली बहू बेवहार ना बदले सासूं को भिए अपनी जिंदगी बदलने का प्रियास करना चाहिए यदि बहू ऐसा प्यार देने का प्रियास करना चाहिए ऐसा ना हो कि मेरी प्रवचन से बहु बदल जाए और सास ललीता पवार बन करके खड़ी हो जाए ध्यान रखे नए फिर मेरा प्रवचन कोई असर नहीं करेगा यदि बहु सीता जैसी है तो तुम ललीता पवार मत बनो मेरी अम्माओ जगत जन्नी जगदंबाओ निरूपा राय बन जाओ और अपने घर को सर्ग बनाने का